है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह अपने इंस्टाग्राम थ्रेट्स अकॉंट को प्राइवेट कर सकते हैं अगर आपका Instagram Threads Account पब्लिक है तो आज मैं आपको बताओंगा आप किस तरह इस अकॉन को प्राइवेट कर सकते हैं अगर आप भी अपने Instagram Threads Account को प्राइवेट करना चाते हैं तो इस वीडियो को एन तक ज़रूर देखना तो चलिए गाइस वीडियो को इस श्टार्ट करते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेश्ट करता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल एगन को प्रेस करना यहाँ पर आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तो अपने इंट्राग्राम थ्रेट्स अकॉन को प्राइवेट करने के लिए आपको इंट्राग्राम थ्रेट्स एप ओपन कर लेना है जैसे आप इंट्राग्राम थ्रेट्स एप ओपन करेंगे नीचे आपको बहुत सारे ओप्शन दिखाई देंगे यहां से आपको लास्ट वाले आइकॉन पर क्लिक करना है जैसे ही आप उस आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो आप अपने इंस्टाग्राम थ्रेट्स के पेज पर आ जाएंगे उपर आपको दो लखेरे दिखाई दे रही हैं उन लखेरों पर आपको क्लिक करना है जैसे ही आप उन लख्यरों पर क्लिक करेंगे तो आपको Settings 12 पेज मिल जाएगा यहां पर आपको उपशन दिखाई ही दे रहा है Privacy तो इस उपशन पर क्लिक किजिए जैसे ही आप उस उपशन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएगे उपर आपको private profile का option दिखाई दे रहा है तो यहां से आपको इस option को on कर लेना है जैसे ही आप उस option पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको यह कुछ permission पूछेगा switch to private account only approved followers will be able to see and interact with your content तो यहां से आपको okay पर क्लिक करना है जैसे ही आप okay पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप देख सकते है अपना Instagram Threads account जो है private हो चुका है तो इस तरह आप Instagram Threads account को private कर सकते है यहां पर आप देख सकते है उपर जो है lock ओला option आ चुका है हां तो दोस्तो इस तरह आप इस setting को करकर अपने Instagram Thread account को private कर सकते हैं दोस्तो वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे इंटरस्टिंग वीडियोस पानी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब केजिए Thanks for watching it